प्यार पाने का महाप्रयोग, अपने ही नाखून काटकर यहाँ रख दो। प्यार कहीं भी हो खुद चलकर आएगा आपके पास, जान दे देगा मगर आपको नहीं भूल पाएगा। Chanakyaniti chankya द्वारा रचित नीति ग्रंथ है, जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय है मानव समाज को उसके जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे youtube channel में। आइए जानते हैं chankya की कुछ ऐसी ही नीतियाँ जो जीवन में किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। दोस्तों, क्या आपका प्यार भी आपसे रूठ गया है? वह आपसे दूर चला गया है, आप उसे मनाना चाहते हैं और उसे अपना जीवन साथी बनाना चाहते हैं, या आपकी मोहब्बत आपसे बात नहीं करती, आपको नज़रअंदाज करती है, आपसे नज़रें नहीं मिलाती, आपके साथ खिलवाड़ कर रही है, तो दोस्तों आप अपने ही नाखून काट कर यह कर दो, आपका प्यार आपसे मिन्नतें करेगा कि मैं आपके बगैर नहीं रह सकता, मुझे अपना बना लो। तो दोस्तों आइए जानते हैं कि अपने ही नाखून काट कर कहाँ रखें कि हमें हमारा प्यार मिल जाए। दोस्तों इससे पहले वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दें और अगर आप हमारे youtube channel पर नए हैं तो चैनल को भी subscribe करके बेल आइकन दबा लें, ताकि ऐसा ही gyan आपको हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले प्राप्त हो सके। दोस्तों अगर आप भी भगवान श्री krishna से सच्ची मोहब्बत करते हैं, आप चाहते हैं कि भगवान श्री krishna आपकी हर मनोकामना पूरी करें, तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे जय श्री krishna अवश्य ही लिख दें। दोस्तों सच्चे प्यार की हमेशा जीत होती है, वह हमें मिलकर ही रहता है अगर हमारा प्यार सच्चा है तो। भगवान श्री krishna ने अपनी वाणी में कहा है कि अगर आपका प्यार आपसे बात नहीं करता, आपसे रूठ गया है, तो दुखी ना हो, क्योंकि एक ना एक दिन वह आपको जरूर याद करेगा, वह खुद चलकर आपके पास आएगा अगर आप उससे सच्ची मोहब्बत करते हैं तो। लेकिन अगर आपका प्यार एक तरफा है, यानी कि आप प्यार करते हैं और वो आपके साथ खिलवाड़ करता है, आपके दिल के साथ खेलता है, तो वह आपको नहीं मिल सकता, क्योंकि वह प्यार सच्चा नहीं माना जाता। सच्चा प्यार तो कहीं भी हो, वह अपने दिल में सिवाय आपके किसी को भी नहीं चाहता। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप ये उपाय अपने सच्चे प्यार के लिए ही करें, आप किसी गलत मकसद के लिए इसका प्रयोग ना करें, क्योंकि ऐसा करने से हो सकता है किसी की आत्मा को दुख पहुंचे, क्योंकि आप जिस पे भी करेंगे वह आपकी ओर खिंचा चला आएगा, उससे आत्मा दुखी हो जाएंगी और जब आत्मा दुखी होगी तब परमात्मा भी रूठ जाएगा। तो दोस्तों, आप इसे गलत मकसद के लिए नहीं करें। दोस्तों, बताते हैं कि आपने क्या करना है। सबसे पहले आपको अपने बीसों नाखून काट लेने हैं, यानी कि दस नाखून अपने पैर के काटें और दस थोड़ी-थोड़ी मात्रा में उंगली के। दोस्तों, फिर इन नाखूनों को आप एक कागज़ के टुकड़े पर इकट्ठा करके रख लें। इस पे थोड़ा सा सिंदूर डाल दें और अगर आपके पास शहद हो तो शहद की दो चार बूंदें इन नाखूनों पर अच्छे से लगा दें। आपको शहद दो तीन बूंदें ही डालना है और ये थोड़ी-थोड़ी मात्रा में सब नाखूनों पर लग जाए। उसके बाद आपको अपने प्यार का ध्यान करते हुए आपको उसका नाम ग्यारह बार बोलकर इन नाखूनों पर फूंक मार देनी है और अपने ही घर में इस कागज़ की पुड़िया को, यानी कि जिस कागज़ पर आपने ये नाखून रखे थे उसे पुड़िया बनाकर अपने ही घर में किसी भी जगह मिट्टी में दबा दें। दोस्तों, तीन दिन तक इसे दबी रहने दें। चौथे दिन इसे निकालकर आप हो सके तो उस व्यक्ति के अपने प्यार के छत के ऊपर या उसके घर में कहीं पर भी फेंक दें। अगर संभव नहीं हो तो आप इसे ले जाकर कहीं बहते हुए साफ पानी में डाल दें। डालते समय भी आपको उस व्यक्ति का ग्यारह बार नाम लेना है जिसे आप पाना चाहते हैं। जैसे जैसे इन नाखूनों पर उस शहद की मिठास चढ़ी थी, आप ये कर देंगे, वैसे ही आपके प्यार के दिल में आपके प्यार की मिठास हो जाएगी। वह आपके प्यार में पागल दीवाना हो जाएगा। वह आपसे खुद बात करने लग जाएगा और आपके बगैर एक पल नहीं रह पाएगा। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राधे राधे।